नमस्कार, मैं हूं फरहान और हमारे इस खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। जिस तरह अजीत पवार भारतीय जनता पार्टी के साथ चले गए, उनके साथ हाथ मिला लिया और डिप्टी सीएम बन गए, तो जितना झटका गठबंधन दलों को लगा है, सोनिया गांधी को लगा है, एनसीपी को लगा है, शरद पवार को खुद लगा है और शिवसेना भी कहीं ना कहीं खतरे पर आ गई है। शायद वो भारतीय जनता पार्टी के साथ सरकार बना सकती थी, लेकिन आज वो किसी भी वजूद में नहीं है। यदि भारतीय जनता पार्टी की सरकार रह जाती है तो क्या शिवसेना अगले चुनावों में इतनी सीटें भी ला पाएगी या इससे भी कम हो जाएंगी उसकी सीटें? क्योंकि हमने देखा है पिछले चुनावों की अपेक्षा शिवसेना को एक झटका लगा है, सीटें उसकी कम हुई हैं। तो कहीं ना कहीं इन बातों को लेकर के एनसीपी के विधायकों में भी एक डर सा बस गया है, उनके मन में भय आ गया है और वह डरने लगे हैं। उनका कहना है कि भले शरद पवार ने यह तो कह दिया है कि विधायक दल के नेता नहीं हैं अजीत पवार, लेकिन क्या यह बात राज्यपाल मानेंगे? जिस तरह उन्होंने कहा फर्जी सूची सौंप दी है राज्यपाल को समर्थन पत्र के रूप में कि सारे विधायकों ने हस्ताक्षर किए हैं समर्थन को लेकर के, तो इस जिस तरह राज्यपाल ने मान लिया और उन्हें डिप्टी सीएम बना दिया, देवेंद्र फडणवीस को मुख्यमंत्री पद की शपथ दिला दी, कहीं यही बेईमानी ना हो जाए आगे चल के कि अजीत पवार विधायक दल के नेता कहलाएं और जब तीनों दल गठबंधन करना चाह रहे हों तो वहीं से उनकी सदस्यता भंग कर दी जाए, पार्टी से बाहर का रास्ता दिखा दिया जाए और पार्टी अल्पमत में आ जाए। और भारतीय जनता पार्टी इस वक्त क्या करेगी? हस्य छोटे और स्वतंत्र लोगों को मिला करके, उम्मीदवारों को मिला करके बारह से चौदह शायद उनके पास विधायक होंगे, लेकिन कहीं ना कहीं डर है, गठबंधन दलों में भी डर है कि जिन विधायकों की बात हो रही है जो आज शरद पवार के पीछे खड़े हैं, कहीं ना कहीं वह डरे हुए हैं इस बात से कि शायद अजीत पवार उन्हें बाहर का रास्ता ना दिखा दें। जबकि शरद पवार ने कहा है कि विधायकों को डरने की आवश्यकता नहीं है, शरद पवार नहीं, अब अजीत पवार नहीं बल्कि जयंत पाटिल हैं विधायक दल के नेता और इसमें उनको कोई भी खतरा नहीं है, पार्टी से उन्हें बाहर का रास्ता नहीं दिखाया जाएगा, अतः अंत में सरकार बनेगी गठबंधन दल की ही, यह उम्मीद जता रहे हैं शरद पवार। और यही लग रहा है शायद शिवसेना को भी और कांग्रेस को भी। लेकिन इस बात में कितना सच है, कितना सत्य है, जिस तरह से आज फ्लोर टेस्ट होना बाकी है, विधानसभा में फ्लोर टेस्ट भी होगा, उसके बाद कहीं विधायक समर्थन में चले जाते हैं भारतीय जनता पार्टी के। हमने इसका एक अहम कारण ही बताया था अपने पिछले प्रोग्राम में, हमने आपसे कहा था कि कहीं ना कहीं घोटालों को लेकर के कोई ऐसा राजनेता नहीं है जो घोटालों से बचा हुआ हो, सबके हाथ कहीं ना कहीं काले हैं। जिस तरह अभी तक फ़ायदा उठाया है भारतीय जनता पार्टी ने बंगाल में और भी अन्य राज्यों में फ़ायदा उठाया है, खुद मायावती की पार्टी बहुजन समाज पार्टी के भी विधायक सांसद काफ़ी ऐसे दिग्गज नेता थे जो भारतीय जनता पार्टी में आ गए, ऐसे कांग्रेस के भी कई नेता थे। और आपने देखा होगा बीते हुए वक्त में किस तरह उत्तराखंड से कांग्रेस के बागी विधायक भाग गए थे, वहाँ सरकार अल्पमत में आ गई थी, बाद में फिर चुनाव हुए और भारतीय जनता पार्टी अब खैर वहाँ सत्ताधारी पार्टी है उत्तराखंड में भारतीय जनता पार्टी। तो इस, इसी बात का डर है कहीं ना कहीं शरद पवार को भी, जो आज विधायक उनके पीछे खड़े हैं, कहीं फ्लोर टेस्ट में वह मुकर ना जाएं, उन बातों से मुकर ना जाएं।
जबकि एक सौ, अभी बीते दिन एक सौ बासठ विधायकों की परेड हुई है, उनसे शपथ ली गई है, जहां पर आज ठाकरे ने बाल ठाकरे के बजाय सोनिया गांधी की कसम खाई है, सोनिया गांधी की शपथ ली है। तो ये भी काफ़ी हास्यप्रद रहा और यहाँ भारतीय जनता पार्टी ने उनका मजाक भी उड़ाया है, निंदा भी की है और यह कहा है कि कहीं ना कहीं हिंदू हृदय को उन्होंने ठेस पहुँचाई है। बाल साहब, बाला साहब ठाकरे ठाकरे की विचारधारा को कहीं ना कहीं उन्होंने ठेस पहुंचाई है। हमने अपने प्रोग्राम में यही बताया, कहीं ना कहीं कहीं ऐसा तो नहीं आदित्य ठाकरे उद्धव ठाकरे से ही खफा हो गए हैं, उन्हें नहीं लगता कि बाल ठाकरे की तरह वह सत्ता को चला पाएंगे, शिवसेना की कमान संभाल पाएंगे, जिस तरह लगातार सीटें कम होती चली जा रही हैं शिवसेना की। तो यहाँ हम बात कर रहे हैं कि विधायक जो एनसीपी के विधायक हैं, कहीं ना कहीं वह यह भी डर रहे हैं कि कहीं अजीत पवार उन्हें पार्टी से बाहर का रास्ता ना दिखा दें और मुसीबतें जो ख़त्म होने वाली हैं या अल्प मुसीबतें हैं, अल्पकाल की मुसीबतें हैं, यह लंबी हो जाएँ और इसका प्रावधान बड़ा लंबा हो जाए। और यही मुसीबत, यही डर शरद पवार को भी है कि जो विधायक अभी उनके साथ खड़े हैं, यही डर एनसीपी और शिवसेना को भी है कि जो विधायक अभी उनके पीछे खड़े हैं, कहीं फ्लोर टेस्ट के वक्त उनका वोट भारतीय जनता पार्टी के साथ ना चला जाए। आज फ्लोर टेस्ट होना बाकी है, राज्यपाल ने इसकी घोषणा कर दी है। इस फ्लोर टेस्ट में क्या होगा यह भी देखना बाकी है कि क्या जो विधायक आज शरद पवार के पीछे हैं, शिवसेना के साथ खड़े हैं और खुद सोनिया गांधी के साथ उनके विधायक मजबूती के साथ खड़े हैं, लेकिन कहीं ना कहीं यह भी देखा जा रहा है कि इन विधायकों से उम्मीद नहीं है, इनकी ईमानदारी पर शक है इन तीनों दलों को, तभी वह इनको अलग अलग होटलों में रख रहे हैं, नज़रबंद कर रहे हैं, एक सुरक्षा का घेरा भी लगा रहे हैं। तो यही कारण हो सकता है कि उनकी अभी ईमानदारी पर शक है इन दलों को कहीं ना कहीं, इसलिए फ्लोर टेस्ट के लिए को लेकर भी एक संशय बना रहेगा, एक भय का माहौल रहेगा इन तीनों दलों के बीच, कहीं वह भारतीय जनता पार्टी के हक में अपना वोट ना कर दें और फडणवीस जो शपथ ले चुके हैं मुख्यमंत्री पद की, वही मुख्यमंत्री रहें। तो इस संबंध में आप अपनी राय में अवश्य दें, क्या अजीत पवार यह कर पाएंगे? यदि आज फ्लोर टेस्ट में क्या विधायक भारतीय जनता पार्टी के हक में जाएंगे? इस संबंध में हमें अपनी राय अवश्य दें। कार्यक्रम पसंद आ रहा है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब भी अवश्य करें और आप हमें इस बात को ज़रूर बताएं कि अजीत पवार का यह कदम कितना सही था। यदि भारतीय जनता पार्टी की सरकार रह जाती है महाराष्ट्र में या फ्लोर टेस्ट के बाद, तो क्या वहाँ से शिवसेना का वर्चस्व खत्म हो जाएगा, जिस तरह अपनी, उसने अपनी विचारधाराओं के साथ समझौता किया है? कांग्रेस ने भी कहीं ना कहीं विचारधाराओं के साथ समझौता किया है, क्या उसका भी असर तो खतरे में आ सकता है आने वाले चुनावों में? इस संबंध में अपनी राय हमें अवश्य दें और कोई मुद्दा यदि हमसे छूट रहा है जो भारत की संप्रभुता के लिए, विविधता के लिए और सेकुलरिज्म के लिए आवश्यक है, तो उस पर भी हमें हम कार्यक्रम करेंगे, आप हमें बता सकते हैं। तब तक के लिए इजाज़त दें, नमस्कार।